सबका स्वागत है। ग्रीनरीज बहुत अच्छा है। ये 650 मीटर Alanka Vlogs में आप सबका स्वागत है। आज हम हैं Nabakrushna chaudhary stadium Jagatsinghpur पर। आ, अंदर चल के आ, इसको हम एक्सप्लोर करते हैं। आइए अंदर। जैसे हम लोग अंदर ढुकते हैं, यहाँ एक बोर्ड है, आप पढ़ लें इसे। कैमरामैन थोड़ा जूम करके इसको दिखा दें। पहली बार करके Stadium के अंदर आए, हमको कुछ पता नहीं है, लेकिन फिर भी चलते चलते जो आ, देखने को मिलेगा वहाँ आपको आ, दिखाएंगे। आ, जैसे हम लोग आ, अंदर घुस के राइट हैंड साइड से निकलते हैं तो यहाँ एक नेशनल फ्लैग देखने को मिल रहा है। बहुत अच्छा लग रहा है। अगर रात का नज़ारा यहाँ देखा जाए तो बहुत मज़ा होगा, क्योंकि लाइट वगैरह भी अरेंजमेंट किया गया है। लाइट के फोकस से इसका नज़ारा कुछ आ, अच्छा ही लगता होगा। आ, ये जो सामने में आप देख रहे हैं बिल्डिंग, असल में ऊपर में पैविलियन है, वहाँ पर लोग बैठ करके खेला एंजॉय करते हैं। ये जो साइड में छोटा छोटा सब आप घर देख रहे हैं, अगर कोई स्पोर्ट्स वगैरह होता है, कैंपिंग होता है, बच्चे लोग आते हैं यहाँ पर खेलने के लिए, तो ये रूम में शायद रहते हैं। जहाँ तक मुझे लगता है ये रूम में रहने के लिए ही है ये रूम। यहाँ तो इस वक्त कोई स्पोर्ट्स वगैरह नहीं हो रहा है, लेकिन माहौल बड़ा सुकून है। ये जो मैदान देख रहे हैं, ये जितने भी आउटडोर स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ सब यहाँ पर आ, होता है। आ, कोई एक चीज़ नहीं है। फेमस तो क्रिकेट है, वो तो होता है, वॉली, फुटबॉल वगैरह जितना भी आउटडोर है यहाँ खेलने के लिए बहुत मस्त जगह है। स्पेस बहुत बहुत काफ़ी है, आ, देखने में भी बहुत अच्छा लगता। सामने जो देख रहे हैं यहाँ पर वॉलीबॉल का कोर्ट है, वो यहाँ पर वॉलीबॉल खेलते हैं। ऊपर में ये पैविलियन है। कैमरामैन थोड़ा ज़रा पैविलियन को आराम से दिखा दो, बहुत अच्छा लग रहा है देख के। यहाँ पर अगर खेला हो फील्ड में तो लोग यहाँ बैठ के आराम से खेला एंजॉय कर सकते हैं। ये जो देख रहे हैं आप, एक अच्छा वॉलीबॉल कोर्ट है, यहाँ खेलने के लिए बड़ा मज़ा आता होगा लोगों को। आ, आ, सामने में आ, पानी का दो टंकी लगा है, पानी का पूरा अरेंजमेंट है रिफ्रेशमेंट के लिए। रात के स्पोर्ट्स के लिए वहाँ लाइट लगा हुआ है। आ, रात में सिर्फ वॉली और फुटबॉल खेला ही आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैदान के अंदर में आप देखते होंगे ये लाइन, ये लाइन सिर्फ रनिंग करने के लिए है। इसका अगर हम देखें यहाँ से लेकर घूरते घूरते अगर पूरा यहाँ तक आते हैं, ये 400 मीटर के अंदर में आता है इसका दायरा। अभी जिस रास्ते में हम लोग चल रहे हैं ये Stadium के अंदर है।
साइड से निकला हुआ है। ये 650 मीटर राउंड अगर यहाँ से शुरू करके हम लोग पूरा घूर के फिर यहाँ तक आते हैं तो ये 650 मीटर का है। लोग यहाँ पर मॉर्निंग वॉक करते हैं और सबसे अच्छी बात ये लग रही है, सुबह सुबह जब मॉर्निंग वॉक करते हैं तो ग्रीनरीज बहुत अच्छा है। चलते चलते हम लोग एक पेविलियन के पास आ चुके हैं। पहला पेविलियन हमने आपको दिखाया वो वाला है, और फिर एक इसके अपोजिट डायरेक्शन में ये दूसरा वाला है। यहाँ पर भी लोग बैठ के स्पोर्ट्स एंजॉय करते हैं। और चलो अंदर चल के देखते हैं और क्या-क्या यहाँ पर फैसिलिटीज अवेलेबल है। जैसे कि हम लोग उस तरह पेविलियन में जो देखे, जो स्पोर्ट्स यानी खिलाड़ी लोग जो आते हैं रहने का घर, यहाँ सेम सेम है, वही फैसिलिटीज यहाँ देखने को मिला। आगे चल के देखते हैं, सुने कि आगे में जिम करने के लिए कुछ अरेंजमेंट है, चलो चल के देखते हैं उधर। यह हमें देखने को मिला आ, नेट लगा हुआ है, नेट प्रैक्टिस कर क्रिकेट खेलने के लिए, प्रैक्टिस करने के लिए अरेंजमेंट है, बहुत अच्छी बात है। आउटडोर जिम के लिए एरिया माना जाता है, बहुत बेस्ट अरेंजमेंट है। सुबह सुबह आकर के यहाँ पर एक्सरसाइज वगैरह कर सकते हैं। खुल जा भाई, चलो ज़्यादा खुलना ठीक नहीं है, कमर खुल जाएगा फिर। <laughs> नॉर्मली जिम जो है इंडोर, आजकल बॉडी बिल्डिंग करने के लिए इंडोर है, एसी वगैरह लगा हुआ है, लेकिन यहाँ पर क्या है कि आप नेचर के बीच में एक्सरसाइज कर सकते हैं। आ, ये पार्क का ओपनिंग का टाइम है, सुबह चार बजे खुल जाता है, नौ बजे तक आ, बंद हो जाता है। फिर अगर शाम की बात करें तो साढ़े तीन बजे से खुल करके ये साढ़े सात आठ बजे तक शाम तक खुला रहता है। हमारे चैनल में Jagatsinghpur का सीरीज़ चल रहा है, ये हमारे सीरीज़ का दूसरा वीडियो है। हम आज आए हैं Nabakrushna chaudhary stadium पर। अगर आप इस Stadium में आए हैं या आ रहे हैं मॉर्निंग वॉक करने या किसी तरह स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ करने के लिए, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में आकर आकर कमेंट कीजिए। आज तो हम लोग आए इस वक्त जब सारे खिलाड़ी लोग या जो मॉर्निंग वॉक करने वाले लोग हैं सब जा चुके हैं, हम अकेले ही घूमकर वीडियो बना रहे हैं। लेकिन हम बिजी आवर्स में फिर से आएंगे लोगों का प्रतिक्रिया यानी रिएक्शन लेने के लिए, कैसा वो एंजॉय करते हैं ये Stadium. तब तक के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और शेयर कर लीजिए। Thank you for watching the video.